हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं NLC India Limited enterprise के बारे में। ये NAVRATNA कैटेगरी के अंतर्गत आती है और Public Sector Enterprise है। यहाँ पर कुछ वैकेंसीज आउट हुई हैं जिनके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। Post, grade, number of vacancies and reservation, educational qualification and experience requirements. तो सबसे पहले इन्होंने बताया है Mechanical और उसमें भी स्पेशलाइजेशन के साथ थर्मल इन्होंने यहाँ लिखा हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहली जो वैकेंसी है executive engineer mechanical E four grade. Number of vacancies आप यहाँ देख सकते हैं 51 है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 20, ओबीसी के लिए 13, एससी के लिए 9, एसटी के लिए 4, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 5। बाकी ये जो चीज़ें नीचे दी गई हैं एब्रीविएशन के रूप में इनकी फुल फॉर्म नीचे दी गई है, वो आप जब नोटिस को चेक करेंगे तब इसे पढ़ लेंगे। मिनिमम Educational Qualification क्या चाहिए? फुल टाइम या फिर पार्ट टाइम आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए Mechanical में या फिर Mechanical एंड प्रोडक्शन में या फिर इंडस्ट्रियल एंड प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में या फिर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में। इन ब्रांचेज में से किसी भी ब्रांच में अगर आपने फुल टाइम या पार्ट टाइम बैचलर डिग्री की हुई है then you are eligible candidate for this post and you can apply. उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं length and area of post qualification work experience. तो इसके बारे में आप चेक कर लीजिएगा, डिटेल से इसे पढ़ लीजिएगा। अब बात आती है Mechanical माइंस। पहले हम थर्मल के बारे में बातचीत कर चुके हैं, अब हम बात करेंगे माइंस के बारे में। तो वैकेंसी का नाम है executive engineer mechanical E four grade. तो यहाँ पर वैकेंसीज जो हैं 45 हैं। कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप यहाँ देख सकते हैं। सेम वही क्राइटेरिया है, फुल टाइम या फिर पार्ट टाइम आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो आप यहाँ चेक कर सकते हैं 5 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए और एक्सपीरियंस कौन से फील्ड में होना चाहिए उसके बारे में भी इन्होंने बताया है।
और प्रेफरेबल वो है जिनको एसएपी की नॉलेज है एंड कंप्यूटर एप्लीकेशंस के बारे में जिन्हें नॉलेज है। अब हम बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिकल थर्मल के बारे में। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर आपकी वैकेंसी का नाम रहेगा, इलेक्ट्रिकल स्पेशलाइजेशन रहेगा, वही सेम क्राइटेरिया, फुल टाइम या फिर पार्ट टाइम बैचलर डिग्री होनी चाहिए इलेक्ट्रिकल से रिलेवेंट डिसिप्लिन्स में। 22 vacancies are available for electrical thermal. ठीक है जी, तो अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल माइंस के बारे में। तो वैकेंसीज का नाम रहेगा executive engineer electrical E four grade, 23 vacancies हैं, फुल टाइम और पार्ट टाइम बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। और एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर साइड में दिया गया है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल Renewable energy, 5 वैकेंसीज हैं, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की पोस्ट है, सेम क्राइटेरिया है, इसे आप वीडियो को स्टॉप करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिविल थर्मल वालों के लिए। तो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर नाम की पोस्ट रहेगी, वन वैकेंसी अवेलेबल है और ये जो वन वैकेंसी है ये एसटी वालों के लिए निकाली गई है। फुल टाइम पार्ट टाइम किसी भी प्रकार की आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए सिविल में या फिर सिविल एंड स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में। नेक्स्ट हम बात करते हैं civil mines. Executive engineer two vacancies are available for this post, full time और part time bachelor degree in civil और सिविल एंड स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग। नेक्स्ट हम बात करते हैं civil renewable energy. Executive engineer full time और पार्ट टाइम बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए सिविल में या फिर सिविल एंड स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में। Nine vacancies are available. Next हम बात करते हैं साइंटिफिक थर्मल। तो Manager के नाते ये पोस्ट हैं, seven vacancies are available, full time या फिर पार्ट टाइम आपके पास एमएससी होनी चाहिए केमिस्ट्री में या फिर एनालिटिकल केमिस्ट्री में या ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या फिर फिजिकल केमिस्ट्री में, तो आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए 12 ईयर एक्सपीरियंस का क्राइटेरिया रखा गया है। प्रेफरेबल क्या रहेगा सब डिटेल इन्होंने यहाँ बताई हुई है। नेक्स्ट बात करते हैं जियोलॉजी माइंस। तो manager as a geology department इन्होंने बताया है, six vacancies are available, तो इसके लिए चाहे पार्ट टाइम हो चाहे फुल टाइम एमटेक होनी चाहिए या फिर जियोलॉजी में एमएससी होनी चाहिए किसी अच्छे संस्थान से, और पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए तो आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। Environmental engineering mines executive engineer के नाते आपकी वैकेंसीज रहेगी, specially for environmental engineering five vacancies are available for this post and full time और part time bachelor degree in environmental engineering, ठीक है। Executive engineer industrial engineering E four grade two vacancies are available, full time और part time bachelor degree in industrial engineering. Next हम बात करते हैं केमिकल माइंस। तो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के नाते ये पोस्ट हैं और two vacancies are available, full time और part time bachelor degree in chemical engineering. Next manager for HR, fourteen vacancies are available. Post graduation की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, social work, business administration, business management with specialization in personnel management, industrial relation, labour welfare और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और diploma of minimum two years duration in personnel management, industrial relation, HRM, labour welfare, labour management, labour administration, labour studies. तो सभी के लिए क्राइटेरिया सेम है, कुछ वैकेंसी आगे भी हैं, डिप्टी Manager के लिए, Manager के लिए सेम क्राइटेरिया है। अब 16 नंबर पे जो वैकेंसीज का नाम है Manager पब्लिक रिलेशंस, तो सिक्स वैकेंसीज आर अवेलेबल। किसी भी डिसिप्लिन में आपके पास डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। और बी पॉइंट इन्होंने बताया है कि पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री हो, diploma of minimum two years duration in public relations, mass communication और journalism. Area of post qualification experience you can check when you read this notification. Next vacancy का नाम है manager, six vacancies are available. Bachelor of law degree three years और five years from recognized university, should have enrolled as an advocate with any state bar council in India. और एक्सपीरियंस की बात करें तो चेक कर सकते हैं, फाइव इयर्स इन्होंने बताया है। Area of post qualification experience क्या चाहिए वो भी आप चेक कर सकते हैं।
तो आपको एक दुविधा आ रही होगी, जो एब्रीविएशंस दिए गए हैं, जैसे कुछ शॉर्ट फॉर्म ऊपर बताई गई थी उनके बारे में आपको पता ना हो तो उनके बारे में बताया है। बी का मतलब क्या होता है, एल वी का मतलब क्या होता है, D H H O A O L B A B L O A L, तो सभी की फुल फॉर्म इन्होंने बताई है। जिन किसी स्टूडेंट्स को दिक्कत हो तो वो चेक कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> Note one, note two, note three. तो सबसे पहले नोट वन देख लेते हैं। Documentary proof in support of the candidates experience in the required area and length of post qualification work experience as prescribed at above have to uploaded online to establish their eligibility for the post. Note number two, reservation of vacancies to PWBDs is horizontal reservation as per Government of India directives. Note number three, any other qualifications which are regarded, classified as equivalent or having combination of branches other than the notified one will not be considered. जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया इन्होंने बताया है, जिन भी ब्रांचेस के नाम, जिन डिसिप्लिन्स के नाम इन्होंने बताए हैं, उन्हीं डिसिप्लिन में आपकी डिग्री होनी चाहिए या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। जो भी क्राइटेरिया इन्होंने बताया है, इनके अलावा अगर कोई दूसरी ब्रांच के छात्र अगर आप हैं तो आप कंसीडर नहीं किए जाएंगे। All qualifications should have been acquired from Indian universities, institutes recognized by AICTE or UGC or any other appropriate statutory authority in India. Candidate who possess the notified eligibility criteria are only eligible to apply. जो इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं वही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है एज लिमिट क्राइटेरिया। तो जाहिर सी बात है unreserved category economic weaker section के लिए जो क्राइटेरिया दिया गया होता है उसके मुकाबले में अगर ओबीसी, एससी, एसटी को देखा जाए तो इनको रिलैक्सेशन दिया जाता है, ठीक है, वो आप चेक कर सकते हैं। और बाकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग क्या रहेगी वो भी आप यहाँ देख सकते हैं। Selected candidates are liable to be posted to any unit, area, place under the control of NLC India Limited or any joint venture, associate, subsidiary company of NLC India Limited located in different states, union territories of India. तो भारत में एनएलसी जो इंडिया लिमिटेड इंटरप्राइज है इसमें या फिर इससे संबंधित किसी भी सब्सिडरी में आपको किसी भी जगह किसी भी यूनिट में वहाँ पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है, आपकी पोस्टिंग हो सकती है। मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या रहेगा वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं, for legal discipline, for other discipline, ठीक है, तो चेक कर लीजिएगा। जनरल कंडीशंस क्या है कि सभी भारतीय लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। All qualifications should have acquired from Indian universities, institutes recognized by AICTE or UGC or any other appropriate statutory authority in India. Candidates from state PSE, central PSE, government, quasi-government should produce no objection certificate at the time of document verification, otherwise they will not be permitted to attend interview. अगर कोई व्यक्ति कहीं दूसरी कंपनी में कह लीजिए या फिर पब्लिक सेक्टर यूनिट में या फिर अर्ध सरकारी, सरकारी कहीं भी कार्यरत हैं तो उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यहाँ पर सबमिट करवाना होगा, तभी उसका इंटरव्यू जो इंटरव्यू है वो लिया जाएगा, अदरवाइज़ वो इंटरव्यू अटेंड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से इसे भी देख लीजिएगा। Candidate can contact the helpline number zero four one four two two five five one three five. तो ये जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है सुबह दस बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मंडे टू सैटरडे। यदि इस नंबर पे आपकी बातचीत संभव नहीं हो पाती है तो ये मेल आईडी दी गई है, इस पे आप मेल कर सकते हैं और अपनी समस्याओं का निदान पा सकते हैं। मेल है H E L P dot recruitment at the rate N L C India dot in. ठीक है, अब बात आती है हाउ टू अप्लाई, कैसे अप्लाई करना है वो नोटिस को पढ़ लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अब बात आती है एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, ठीक है, और प्रोसेसिंग फ़ीस क्या रहेगी, तो वो चेक कर सकते हैं। Unreserved category, economic weaker section, OBC non creamy layer, इनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस बताई गई है 500 और 354 प्रोसेसिंग फ़ीस रहेगी, 18% जीएसटी लगेगा, यानी कि टोटल फीस की बात करें तो 854 रुपीज़ आपके यहाँ पर लगेंगे। SC, ST, PWBD, ex serviceman candidates के लिए एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी, इनकी केवल और केवल प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी 354। ठीक है।
तो इस तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ इन्होंने ये बताया है कि डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय फ़ाइल का साइज़ क्या होना चाहिए, फोटोग्राफ, साइन, सब चीज़ें क्या वैल्यू रखनी चाहिए, वो सभी के बारे में इन्होंने बताया है। Now we will discuss about important dates. तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि closing of online registration of application, तो 23 तारीख तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं शाम को 5 बजे तक, 23 सितंबर। यही आपकी फीस फिल करने की लास्ट डेट होगी। और उसके बाद last date for online submission of application for candidate who have already registered and paid fees within time limit. तो एक दिन का समय और दिया गया है, फॉर्म आप एक दिन आगे तक फिल कर सकते हैं अगर आपने 23 तारीख तक फीस पेमेंट कर दी है और रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो ठीक है। तो आशा करते हैं आपको ये सब बातें क्लियर हो गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।